हेलो फ्रेंड्स, क्या आपकी भी रोटिया बच गई है और थंडी रोटिया कोई खाता नहीं है, तो आप इस रेसिपी को ट्राइ कर सकते हो, जो पाच दस मिनिट में बनके तैयार हो जाएगी और आपकी बची हुई रोटिया भी वेस्क नहीं होगी, उसके लिए आपको आरिक कटी प्याज और कटी हुई हरी मिर्श डाल कर अच्चे से भून ले, फिर उसमें हल्दी डाले, आप चाहे तो करी पत्ता, हरा धनिया और भुनी हुई मुपली भी डाल सकते हो, फिर आपको पिसी हुई रोटिया और नमक डाल के अच्चे से मिला देना है, फिर ढख कर पाच मिनिट के लिए पकाए और गर्मा गरम परोसे, मेरी ये वीडियो आपको अगर अच्चे लगती है, तो वीडियो को लाइक चैनल को